दोस्तों ये इंट्रो में बहुत ही शॉट रखने वाला हूँ जैसा कि आप सभी लोगों ने मुझे सजिस्ट किया है अगर आपके पास Redmi Note 11 सीरीज का कोई भी फोन हो चाहे Redmi Note 11 हो, 11S हो, Pro हो, Pro Plus हो आपके पास Redmi Note 10 सीरीज का भी कोई भी फोन हो तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए ही है आज मैं आपको तकरीबन 25 ऐसे खतरनाक सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ जिनको जानकर आप बिल्कुल हैरान हो जाएंगे कि ये सब आपके फोन के अंदर ही था और आपको बिल्कुल भनक भी नहीं था और ये इतने useful features हैं दोस्तों कि अगर आपका फोन का बैटरी एक दिन चलता था तो वो directly बढ़कर देर दिन हो जाएगा बिल्कुल guarantee है ये आपका privacy ऐसा protect होगा कि कोई परिंदा पर भी नहीं मार सकेगा आपका फोन के अंदर कोई जाक भी नहीं सकता और कुछ आपका data चुड़ा भी नहीं सकता और आपका फोन का overall performance तो ऐसा rocket के तरह भागेगा कि बस आप देखते रह जाएंगे बस आपको इन 25 settings को या तो on करना है या तो off करना है तो नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं magical tech guru और मैं आज आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे इस brand नीव वीडियो में और हाँ ये सब बतानी से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल बटन को दबा दीजे ताकि आप हमारे ऐसे ऐसे मज़दार वीडियो का अनन्द सबसे पहले उठा सकें इन फैक्ट ये चार permission के लावा और permissions में आप जाएंगे तो आप सारे permissions को देख सकते हैं तो जितने भी sensitive permissions हैं दोस्तो वो कौणकॉन सा app यूज कर रहा है वो सारा आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे आपका camera app है अगर आप इसको देखे तो कौणकॉन सा app allowed है कौणकॉन सा आपका camera क्यों access करेगा दोस्तों मेरे ख्याल से बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए तो आपको एक-एक permission को individually check करना होगा कि कौन कौन सा app है जो आपके sensitive permission को use कर रहा है उसको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो जैसे ही आप message app में जाएंगे आप यहाँ पर don't allow कर देंगे don don't allow anyway कर देंगे और आप देखेंगे back जाएंगे तो don't allow में आपका message app आ जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं message app आ गया है तो इस तरह से दोस्तों आपको back जाना है जितने भी permission से सारों को check करना है और जो भी app extra permission use कर रहा है जिसको आपको लगता है जरूरत नहीं है बिल् से पहला activity control है यहाँ पर जो आप पहला option देखेंगे वो web and app activity का है तो यह on होगा obviously इसको आपको turn off कर लेना है क्योंकि unnecessarily हमेशा यह आपका battery खाता रहता है और आपका बहुत सारा data share होता रहता है जिसकी आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती है जब जरूरत है तो आप इसको आप off रख सकते हैं और आप देख सकते हैं यह turn off हो जाता है इसके बाद इसी में आप नीचे आएंगे तो आप देखेंगे आपको location history का permission मिल जाता है जो again on होगा इसको भी आपको turn off कर देना है दोस्तों यह हमेशा आपको on रखने की जरूरत नहीं है हाँ अगर आप कहीं बाहर जाते हैं किसी other country में जाते हैं other location पर जाते हैं तब आप इसको on करना चाहें तो concert है बत वो बहुत ही कम होता है rare होता है साल में मुश्किल से दो बार तीन बार चार बार होता है तो basically आपको इसको हमेशा off ही रखना है जब जरूरत परे तो on करना है और okay कर देना ह वापस से back हम लोग privacy में जाएंगे और activity controls की नीचे आप देखेंगा आपको ads option मिलता है इसके अंदर हम जाएंगे और यहाँ पर पहला option देखेंगे opt out of ads personalization जिसको आपको 100% enable कर देना है ताकि आप अपने publisher को बता रहे हैं कि आपका जो personalized ads है वो कम से कम कर दिया जाए और over a period of time बिल्कुल खत्म हो जाए क्योंकि आपका जो personalized data है वो publisher तक नहीं पहुचेगा जब आप opt out कर लेंगे इस option से तो इससे आपके publisher को पता ही नहीं चलेगा कि आपको कौन सा ad देखना ज्यादा पसंद है आपका क्या-क्या choices है और उसका फायदा यह होगा कि आपको वो ad भे पे कर रहा है दोस्तों कि आपको ad plus selection बताना है debug logging को enable करना ads के लिए तो आप बिल्कुल रख सकते हैं मगर मुझे तो कोई पे नहीं करता है इसके लिए इसलिए मैं बिल्कुल भी इसको disable करके रखूँगा future में अगर पे करना चाहे तो मैं सोच सकता हूँ enable करने का कुछ मिल जादा आपके uses and diagnostic से समझ सके कि क्या क्या आपका features होता है क्या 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 आपका requirement होता है मगर इसका फाइदा उसको मिलता है आपको नहीं मिलता है आपके लिए नुकसान यह है कि आपका battery भी खाता है यह आपका data भी खाता है तो पटक से इसको off कर देंगे और again मैं बोल रह जाएंगे settings में और यहां पर आप देखेंगे आपको battery का option देखने को मिलता है इसके अंदर हम लोग जाएंगे और यहां पर आप देख सकते है scan करते हुए आपको बताएगा कि कितने issues है 100% इसके अंदर आपको जाना है और इसको आपको fix करना है ताकि आपका 11 minute और add हो जा रखते हैं never तो आपको रखना ही नहीं चाहिए मेरत ख्याल से 5 minute में इसको off कर लीजिए जितना जल्दी data आपको off हो का उतना battery बचेगा और data तो बचेगा ही बचेगा इसके बाद नीचे आएंगे तो आप देखेंगे battery drain notification इसको आपको 100% enable कर रखना है ताकि आपको बताए mobile की battery जो है बहुत तेजी से drain हो रहा है और किसके दवार drain हो रहा है ये भी आपको बता है ताकि आप manually उस app को जाके close कर दे जो आपके battery को बहुत पूरी तरह से चूस रहा है अब चले बढ़ते हैं next feature की तरफ हम लोग settings में जाएंगे इसके बाद नीच आएंगे passwords and security में इस क्या होगा दोस्तों देखेंगे जैसे ही हम लोग अभी गया थे तो आपने देखा था pattern देने पर आपको दीख रहा था अब आप देखेंगे कि नहीं दीख रहा है इसमें एक फायदा और है unlock with fingerprint इसको भी आपको 100% इनेबल करके रख लेना चाहिए ताकि fingerprint से भी आप इसको protect हो जाता है और सिर्फ आप ही उस data को यानि कि photo, files, notes, videos को आप देख सकते हैं और कोई भी दूसरा को या other apps आपके उस data को नहीं देख सकता है तो आपकी phone के security के लिए बहुत ही important है आपको बिल्कुल भी use करना चाहिए back जाएंगे फिर से back जाएंगे settings में और यहाँ पर display का आपको option देखने को मिल जाता है इसके अंदर हम जाएंगे इसमें बहुत ही important है कि जो sleep है इसको आपको बिल्कुल कम से कम रखना है मैं video बना रहा है इसलों मैंने 10 second रखा है वलना आपको 1 minute या 30 second रखना ideal time एक minute का है आपको 1 minute ही रखना चाहिए इससे फायदा यह होता ह है कि आपका बैटरी काफी बचता है इसके बाद आप देखेंगे रेस टुवेक का आपको अप्शन मिल जाता है 100% को इनेबल कर लेना है ताकि जैसे ही आप फोन उठाए तो आपको दबाना ना पड़े कोई बटन जिससे आपका बैटरी ज्यादा यूज़ता है आपका स् पर MI है इसको आपको 100% डिसेबल करके रखना चाहिए क्योंकि यह आपको बहुत ही डेटा यूज़ करता है और बैटरी तो 100% यूज़ करता ही करता है तो यह जैसे ही आप आप कर देंगे तो भले ही आपको आपको लॉक स्क्री में देखने को नहीं मिलेगा जो हमीशा चे करने का experience से वो शांदार हो जाब देख सकते हैं कितना बढ़ी है notification effect आपको देखने को मिलता है जब भी कोई भी notification आता है चाहे miss call का हो चाहे कोई भी app का notification हो वपस बैक जाएंगे settings में और यहाँ पर आप देखेंगा आपको wifi का option मिल जाता है इसके अंदर हम लोग जाएंग और कोई भी wifi network नहीं मिल रहा है तो आपको mobile data पर यह switch करना चाहेगा ताकि किसी भी तरह का आपको data disconnection का problem ना हो इनकेस अगर आप कोई बहुत important काम कर रहे है data जिसमें usage होता है तो वो काम आपका interrupt ना हो इसके बाद traffic mode है इसको भी आपको 100% enable कर करना चाहे है जिसमें आपको download हो सकता है बाद में भी हो तो चलेगा जैसे आप अपने office का काम कर रहे है तो आपको fast connection पे switch कर जाना चाहिए ताकि आप जो भी app पे अभी काम कर रहे है उसको priority दे और जो भी download background में हो रहा है उसको slow कर दे या pause कर दे चली बढ़ते है next feature के तरफ तो again हम लोग settings में sound and vibration है इसके अंदर हम लोग जाएंगे थोरा से इसमें भी नीचे आएंगे तो आप देखेंगे आपको additional settings का option देखने को मिलता है इसके अंदर हम लोग जाएंगे और यहां पर बहुत सारा sound है जो apply हो रहा है जो कि बहुत important नहीं है जैसे dial pad है आप नहीं चाहते हैं dial pad में हो तो install होना ही है दोस्तों तो उसके लिए आपको sound की क्या जरूत है कोई item delete कर रहे है तो वो तो आपके sound नहीं हो रहा है उसके लिए आपको sound की जरूत नहीं है जब charger connect करते हैं तो sound चाहिए बिल्कुल चाहिए वह तो important है ताकि आपको पता चले कि हाथ charging हो रहा है और जो आप अपने phone को restart करते हैं तो obviously आपको sound अच्छा लगता है श्रों में जो MIUI का आता है तो आप इसको on डग सकते हैं तो चले दूस्तों बढ़ते हैं next student feature के तरफ तो जैसे ही आप screen पर right swipe करते हैं तो आप देखते हैं आपको Google discoverer आ जाता है जो कभी-कभी आपको annoying लगता है और आपका ये battery भी unnecessarily खर्च करता है बीना आपको बताएवे तो उसको ठीक करने के लिए आप क्या करेंगे तो आपको settings में जाना है थोड़ा सा इसमें नीचे आएंगे आप देखेंगे आपको home screen मिलता है इसके अंदर हमको जाना है और minus one screen में आप देख सकते हैं Google discoverer है इ देख सकते हैं कि आप कोई भी shortcut से कोई भी APP खोल सकते हैं या फिर recommended आपका यहां पर दिखाते रहता है या पर आप कोई भी action लेना चाहते है उप्टिमाइज करना चाहते हैं security scan करना चाहते है Facebook link करना चाहते है fresh file को clear करना चाहते है तो सर आपको यहां पर देखने को मिल जा करना होता है मगर आप चाहते हैं आईफोन के तरह आपको होरिजॉंटलि यह तो आप यहां से इसको सेक्ते हैं और आप देखे हम करने के लिए आपको डेंगा जाएंगा और इसके नीचे आप देखेंगा तो शो उंबर्य स्टेटस जो कि बहुत इंपॉर्टनट है अपको ह कर आप पोड़ने आप संसे इसको आप लाइबल कर सकते हैं एक स्लियर कर सकते हैं एक को even remove कर सकते हैं ताकि जितना भी आपका memory है वो clean हो जाए और ज्यादा ज्यादा memory आपको available हो जाए वैसे तो आप जानते हैं दूस्तों कि जब आप settings में जाते हैं नीचे आप scroll करते हैं additional settings में तो आप यहाँ पर देख सकते हैं memory extension आपको देखने को मिलता है जो आपको 100% enable करक रखना चाहिए ताकि जितना भी आपका RAM है अभी मेरा 4GB है तो 1GB यह बढ़ा देगा जब भी जरूरत होगा अगर आपको 6GB है तो 2GB बढ़ा देगा 8GB है तो 4GB बढ़ा देगा तो इस तरह से आपको ज़्यादा ज़्यादा RAM मिलेगा ताकि आप कोई gaming कर रहे हो या फिर को बहुत जरूरी से इनेबल करके रखना चाहिए खासकर आपके जितने भी financial apps हैं confidential apps हैं जैसा कि आप देख सकते हैं by default MI credit MI pay के लिए enabled है जो की recommended है gallery के लिए इसको इनेबल कर देते हैं और अभी आप gallery में देख रहेते हैं जो preview आ रहा था recent में वो blur नहीं हो रहा था मगर अब blur प्रिवी में मैंने इसको इनेबल कर दिया है तो recent में जाके देखते हैं कि gallery blur होता है कर नहीं होता और आप देख सकते हैं बिल्कुल blur हो गया बिल्कुल पता नहीं चल रहा है तो कोई भी confidential app जिसको आप चाहते हैं recent में blur कर देना ताकि कोई भी तांका जाकी ना करके आपको देख सके आपके data को secure करना है तो आपको यह करना ही होगा और आप यहां से कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको यह video अच्छा लग रहा है अगर आपको लग रहा है कि आपके लिए फाइदे मन्द है तो प्लीज इसको like करना बिल्कुल मत भुलेगा और क्या आपने दोस् को जिसमें इतने सारी information होते हैं मिस ना कर सकें अब हम लोग बढ़ेंगे next student feature की तरब तो obviously आपके वास बहुत सारा apps आपको MI देता है जिसमें themes है इसके अंदर हम लोग जाएंगे और यहां पर नीचे आप देखेंगे आपको profile का option मिलेगा इसके अंदर हम लोग जाएंगे आपको ads नहीं चाहिए आपको personalized recommendation नहीं चाहिए वापस बैक जाएंगे हम लोग home screen पर यहां पर आप देख सकते हैं security app भी आपको दिखेगा इसको भी आपको जाना है यहां right up corner में आप देख सकते हैं settings मिलेगा इसमें जाना है और यहां भी देखे छुपकर बैठा होगा न इसके अंदर हम लोग जाएंगे अगेन इसके settings में जाएंगे आप जानते हैं आपको कहां जाना है थोड़ा नीचे करना और देखे रिसीव एक्मूडेशन यहां भी on है अगेन इसको आपको off कर देना है और load using only wifi है इसको आपको enable कर देना है ताकि आपको mobile data बचे और फाल mobile से payment करते हैं तो यह आपके payment पे monitoring करता है जिसकी मेरे ख्याल से तो बिल्कुल भी जरूत नहीं क्योंकि जितने भी payment apps होते हैं चाहे वह Google पे हो चाहे वह phone पे हो या किसी भी तरह का भारत पे हो उसका एक अपना monitoring system होता है जो कि बहुत robust होता है बहुत strong होता है तो आपको ब देखेंगे बिल्कुल चुक के notify about updates और recommendations है तो updates तो फिर भी ठीक है दो सो apps का updates आता है आप उसको install करना चाहते हैं तो notify you मिल जाए मगर recommendation आपको नहीं मिलना चाहिए क्योंकि आप क्यों चाहते हैं कि unwanted apps आपके mobile में installed आप बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं तो इसको 100% disable कर लीजेंगे और जैसे ही इसमें आप नीचे आएंगे तो आप देखेंगे receive recommendation से अगेन इनेबल कर देना है और load using only wifi इसको इनेबल कर देना है ताकि आपका data बचे और आपका mobile tomatoes open जाएंगे इसमें आप देख सकते हैं आपको app lock मिलता है इसके अंदर हम लोग जाएंगे जो भी pattern है वो दे देंगे यहा अगीन आप देख सकते हैं settings मिलता है हो जाएंगे फिर से बैग चायेंगे और इसीमें नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे अगिन आपको बहुत सरा एप देखना को मिल जाता है जिसमें आपको Data uses कभी एप देखने को मिलता है जो बताता है कि आपका कितना data ईूज हुआ है अगेन इसके settings में जाएंगे और यहां पर आप देख सकते हैं report data uses info जो कि again बहुत important है आप नहीं चाहते हैं कि आपके data uses को जो भी info हो वो किसी के साथ भी share किया जाए आपको क्यों share करना है इसको फटाक से off कर देंगे ताकि आपका जो भी data है वो confidential data है आपके mobile में ही रहना चाहिए बिल्कुल भ बढ़ते हैं next hidden feature की तरफ तो हम लोग music में जाएंगे अब आप सोच रहे हैं दोस्तों music सुनेंगे तो बैटरी तो खत्म होगा ही नहीं दोस्ता हम लोग music नहीं सुन रहे हैं बल्कि इसमें battery कैसे आप बचा सकते हैं ताकि आप music भी सुन सके और आपका battery भी बचे आपका फ नहीं देखना है, disable कर देंगे, again online recommendation आपको नहीं चाहिए जिससे आपका data use होता है तो obviously इसको भी आपको disable कर देना है, mobile data को थुरू आप video play करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ wifi से करना चाहते हैं, तो इसको भी आप disable कर देंगे, और नीचे आप personalized recommendation again देख सकते ह और हमको धनेवाद काना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तो, वीडियो को like करके, अपने दोस्तों के साथ share करके, और अगर आप हमारी channel पहली बार आए हैं, तो subscribe कर लिजे, bell button को दबा दीजे, क्योंकि यह जितने भी research है, यह जितने भी R&D है, यह हम सिर्फ आपके लिए कर आपको 100% disable कर लेना है, कारण आप जानते हैं, पिछले 5 मैंट से मैं आपको यही बता रहा हूँ, आपको battery बचाना है, आपको data बचाना है, आपको phone को overall fast बनाना है, इसके बाद हम लोग next feature की तरफ जाएंगे, तो हम लोग apps में जाएंगे, और files app में जाएंगे, यह file manager आप इसको enable करके देखें, वरना आपको इसको हमेशा disable करके ही रखना चाहिए, ताकि गलती से कोई भी ऐसा hidden file, जो कि system file हो, जिसको आप जगलती से delete कर देंगे, या access कर ले कोई भी app, जिसे आपको mobile के data को वो चोड़ी भी कर सकता है, यहां से back जाएंगे, और आप जानते है, file manager का एक बहुत ही बड़ी आखास यह था है, अगर आप उपर ने से swipe करेंगे, तो आप देखेंगे, release to view private files, तो आप जैसे ही release करेंगे, तो आप देखेंगे, आपको pattern देने को मिलता है, pattern दे देंगे, तो आप देखेंगे, यहां पर private files आप देख सकते हैं, तो अब आप जा देखते हैं, कि आपको ये page देखने को मिलता है, जिसमें आपको बताता है, कि आपका app जो वो install हो गया है, यहां से आप open भी कर सकते हैं, more apps भी जा सकते हैं, हाला कि इसका बिल्कुल भी जरूत नहीं है, दोस्तों, मगर Redmi और MI में ऐसा system है, तो है, और यहां पर आपको ads भी यहां से disable कर देना है, और जैसे ही आप disable कर देंगे, तो आप देखेंगे, पहले जो भी ads यहां पर आता था, बिल्कुल भी ads यहां पर नहीं आएगा, चली दोस्तों, बढ़ते हैं, next, बहुत ही खतरनाक settings के तरफ, बहुत ही अच्छे feature है, जो बहुत ही hidden feature है, इसके लिए हम लोग settings में जाएंगे, additional settings में जाएंगे, और यहां पर सबसे नीचे आप देखेंगे, developer options का आपको option देखने को मिलता है, और क्या कहा आपने दोस्तों, आपको नहीं मिल रहा है, बिल्कुल नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि यह अपने आप में एक hidden settings है, यह hidden में भी hidden settings ह तो यह कैसे मिलेगा, तो मैं पहले इसको आपको disable कर देता हूं, back जाता हूं, फिर से back जाता हूं, और again additional settings में जाता हूं, नीचे आप देख सकते हैं, अब मेरे को भी नहीं दिखेगा, क्योंकि मैंने developer options को enable नहीं disable कर दिया है, enable कैसे करेंगे दोस्तों, तो back जाएंगे, आ आपर about phone में जाएंगे, और obviously MIUI 13 वर्जन आपको देखने को मिलता है, जिसमें Android 11 है, जो कि 12 होना चाहिए, अगर आपको लगता होना चाहिए, तो जरूर कमेंट करके बताइए, कि आप Android 12 चाहते हैं, और जितना ज्यादा कमेंट करेंगे, उतना MI और Redmi को पता चलेगा, और जल्दी से जल्दी OTA update को थुरू Android 12 जो है, आपके Redmi Note 11 सीरीज में आपको प्रोवाइट करेंगे, तो developer options कैसे enable करेंगे दोस्तों, तो MIUI वर्जन आप देख रहे हैं, इस पर multiple type कीजिए, शतार बार टाइप कीजिए, और आप देख सकते हैं, you are now a developer, अब बैक जाएंगे, अ आपको टैप करना है, अगर आप चाहते हैं कि फोन आपका बिल्कुल फास्ट हो जाए, बिल्कुल भी आपका बैटरी जो है, खत्म ना हो तो आप आप कर देंगे, और आप चाहते हैं थोड़ा बहुत animation देखें, तो थोड़ा बहुत battery खर्च हो, थोड़ा बहुत mobile आपका हो नहीं होना है, अब चले दोस्तों कुछ gallery के आपके hidden features देख लेते हैं, जो कैसे आपके privacy को बढ़ाते हैं और आपका battery बचाते हैं, तो आपको यहाँ albums में आना होगा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुत सारे आपको album देखने को मिल रहे हैं, जैसे ही मैं surprise album ले ल हो है, तो वह देखने के लिए आप three dots के menu में जाएंगे, settings में जाएंगे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, view video albums है, इसमें अंदर जाएंगे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, surprise album चुपके बैठा हुआ है, जो सिर्फ आप देख सकते हैं, और कोई भी नहीं देख सकता इंकेस आपको लगता है, कि अब यू normal हो गया है, तो आप इसको unhide कर दीजे, ok कर दीजे, back जाएंगे, तो देखें, unhide होके, आपकी यहाँ पर आकर बैठ जाएगा फिर से, albums में, इसी के साथ दोस्तो settings में जैसे ही आप जाएंगे, तो आप देखेंगे, एक और आपको privacy का बहुत ही अच्छा option देखने को मिलता है, जो कि secure sharing के नाम साथ है, इसमें आप जाएंगे, और यहाँ पर आप देखते हैं, share without location info by default, तो obviously अगर आप अपना photo share कर रहे हैं, तो आप नहीं चाहते हैं कि आप photo share के साथ location भी share कर दें, गलती से, तो आप इसको enable कर देंगे, और again आप चाहते हैं कि आपका photo ही share हो, उसके साथ metadata जैसे को photo का details कि इसमें कितना ISO था, कौन सा camera model है, क्यों सा land है, पंद है, जितना भी information है, वो भी share ना हो, तो इसको भी आप यहाँ से enable कर देंगे, तो यह काम कैसे करता है दूस्तों, तो आपको albums में जाना होगा, किसी भी photo को पकड़ लेना होगा, obviously इसको आपको share करना होगा, और share करते से में आप यहाँ पर दे सकते हैं, location info was removed, क्योंकि आपने उसको enable कर दिया था, आप देख सकते हैं, share without location info, और share without metadata, यानि कि यह photo ही आप शिर शिर कर रहे हैं, और कोई भी additional information आप share नहीं कर रहे हैं, जो कि आप पर again नीचे हैंगे, तो आप देखेंगे कि आपको मिलता है enroll in user experience program, again यह आपको बहुत data collect करता है दोस्तों, और आपका share करता है, जिससे आपका data भी use होता है, और आप नहीं चाहते हैं कि आपका कोई भी confidential data किसी और के साथ share हो, भले ही वो किसी के फाइदे के लिए use क्यों और क्योंकि Xiaomi को अगर फाइदा चाहिए, तो वो आपको contact करके भी data ले सकता है, इस तरह से आपको permission का data देने का ज़रूत नहीं है, आपको 100% इसको disable कर देना है, इसके बाद अगेन आप देख रहे है, uses and diagnostics, जिसमें clearly mentioned है, share data to help improve MIUI, तो दोस्तों, उनके पास अपने कितना R ND है, जिससे वो अपने MIUI को improve कर सकते हैं, बक्स तो fix होता नहीं इन से, कितने बक्स हैं आप भी जानते हैं, मगर आपके data को analyze करके ये bug fix करने ही को हिश कर रहे है, again आपको payment करते हैं, तो आप इसको on रखे, मैं तो 100% को off कर दूँगा, ताकि मेरा battery का live भी बड़े, data भी again add services है, आपको कितना add चाहिए, दोस्तो फसलाइज add services, again आपको 100% disable करके रखना चाहिए, अभी यहां back जाएंगे, और फिर से back जाएंगे, और आप देखेंगे कि password and security में ही authorization and revocation का option देखना को मिल जाता है, जिसमें बहुत ही important setting है, दोस्तों, जिसको आपको 100% disable कर देना है सबसे पहले MSA को, आप देख सकते हैं, revoking authorization में ही आपको बताता है कि after you revoke authorization, the app will stop collecting data, obviously है आप तो यही चाहते हैं, यह आप जो है आपका जितना भी collect कर रहे data, वो confidential data है, वो आपका data है सबसे बड़ी बात है, और obviously यह आपको बहलाने फुसलाने के लिए बोलेगा कि server से data को delete कर दिया जाता है, and all everything, learn from the one, आप देख सकते हैं, unusable हो जाएगा, revoke anyway, yes, revoke, और देखें, revoking authorization successfully हो जाता है, और यह करते हैं, दोस्तों believe किजिए कि आपका एक दिन से डेट दिन जो बैटरी बैकप में बोल रहा हो, इसका बहुत बढ़ा योगदान है, तो अगर आप वीड वीडियो बहुत पसंद आया होगा, जितने भी settings हैं, उसको या तो आपको off करना है, on करना है, और जैसा मैंने बताया है, बिल्कुल वैसा ही करना है, और कोई भी नहीं रोख सकता है, दोस्तों आपके phone को rocket के तरफ फास्ट होने में, बैटरी एक दिन से डेड़ दिन और सकता है, अगर आप बिल्कुल अच्छे से सारे settings को on and off करेंगे तो, और 100% आपका data privacy जो है, वो secure हो जाएगा, आपका data कोई भी ना चुरा सकेगा, ना देख सकेगा, तो comment section में जरूर अपना feedback दिजेगा दोस्तों, आपका feedback बहुत important है, कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो आप जानते हैं, like करना है, दोस्तों को साथ share करना है, और पहली बार आए हैं तो channel को subscribe कर लेना है, bell button को दबा देना है, ताकि ऐसे नए-नए features का अनन्द सबसे पहले आप उठा सकें, जैसे हम वीडियो डालते हैं अपने channel पे तो, तो next video में फिर मिलेंग तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्यार रखेगा, जै हिंद, जै भारत